फेस और गर्दन पे होने वाले काले तिल को हटाना चाहते हैं नेचुरल तरीके से बिना कोई साइड इफ़ेक्ट के, तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि इस रेमेडी को हर एक स्किन टाइप के लोग अपने फेस पे लगा सकते हैं। चाहे आपका स्किन सेंसिटिव है तब भी आप इस रेमेडी को अपने फेस पे लगा सकते हैं। तिल को हटाने के लिए बहुत ही असरदार रेमेडी है, चाहे आपके फेस पे कितना भी पुराना तिल है, बहुत जल्द आपको रिजल्ट मिलेगा। क्योंकि जो रेमेडी आज मैं बता रही हूँ फ्रेंड, इसे बहुत सारे लोगों ने अपने फेस पे लगाया है, वही आज आप लोग के साथ मैं शेयर कर रही हूँ। तो अगर आपके फेस पे बहुत सारा तिल है, ब्राउन स्पॉट है, तो आपको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना चाहिए, उसका ट्रीटमेंट करिए ताकि वो जल्द से जल्द ठीक हो जाए। क्योंकि बहुत सारे लोगों के फेस पे ऐसा देखा गया है कि उनके फेस पे एक ब्राउन स्पॉट था तो बहुत सारा हो गया है। तो अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम है, मतलब फेस पे एक दो ब्राउन स्पॉट दिख रहा है, तो उसका आप ट्रीटमेंट करिए, नहीं तो वो बढ़ भी सकता है, क्योंकि ये समस्या आजकल देखने को मिल रहा है। तिल को हटाने के लिए इसके पहले जो रेमेडी मैं शेयर की थी तो उसमें मैं नींबू का यूज की थी। तो एक मेरी सिस्टर का कमेंट आया था कि दीदी मेरा स्किन सेंसिटिव है, मैं इसे अपने फेस पे नहीं लगा सकती, आप कोई और रेमेडी शेयर करिए। तो वही देखते हुए आज इस वीडियो को मैं शेयर कर रही हूँ। इसे हर एक स्किन टाइप के लोग अपने फेस पे लगा सकते हैं, चाहे आपका स्किन कितना भी सेंसिटिव है तब भी आप इसे लगा सकते हैं। और बच्चों पर भी, मतलब कि बच्चों के स्किन पर भी ये समस्या देखने को मिल रहा है, तो आप बच्चों पर भी ट्राई कर सकते हैं। इस रेमेडी को आप कुछ टाइम लगाकर देखिए फ्रेंड, रिजल्ट आप लोग को बहुत अच्छा मिलेगा, क्योंकि तिल को हटाने के लिए बहुत असरदार रेमेडी आज आप लोग को बता रही हूँ। अगर आप सच में तिल हटाना चाहते हैं, अपने फेस को क्लीन करना चाहते हैं, साफ करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि इसमें आपका एक पैसा भी खर्चा नहीं होगा, सारा सामग्री आपके किचन में मिल जाएगा और इतना कमाल का आपको रिजल्ट देगा। आप लोग का बहुत सारा कमेंट आता है कि आप इतना सारा रेमेडी शेयर करती हैं, उनमें से कौन अच्छा है। तो देखिए, आपको परेशान नहीं होना है, सारा रेमेडी अपने आप में अच्छा है, इसलिए मैं ज़्यादा वीडियो आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। सबका स्किन टाइप अलग होता है और हर एक जगह पे हर एक चीज़ नहीं मिलता है, तो जो आपकी स्किन को सूट करे, आपके एरिया में आसानी से मिल जाए और आपको बनाने में इजी हो, आप उस रेमेडी को यूज कर सकते हैं। सारा रेमेडी अपने आप में बेस्ट है और काम करता है। ठीक है फ्रेंड, तो ज़्यादा बातें ना करते हुए फ्रेंड चलिए देख लेते हैं कि इस रेमेडी को तैयार कैसे करना है। तो इसे बनाने के लिए आपको ले लेना है आधा चम्मच तिल का तेल। एक बात आप लोग से बताना चाहती हूँ, जो तिल का तेल है, तिल को हटाने में बहुत असरदार रेमेडी है फ्रेंड, और बहुत अच्छा वर्क भी करता है। मतलब फेस पे जितना भी ब्राउन स्पॉट है, काले तिल है, उसको हटाने में रामबाण नुस्खा है। तो तिल का तेल आप ज़रूर यूज किया करें, अगर घर का रहेगा तो और अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। तो तिल का तेल अगर आपके पास नहीं है तो आप लेकर मार्केट से रख लीजिए। अगर आपके फेस पे बहुत सारा तिल है, ब्राउन स्पॉट है, तो तिल का तेल आपके पास होना चाहिए, क्योंकि इस रेमेडी को बहुत सारे लोगों ने यूज किया है, उनको बहुत अच्छा रिजल्ट मिल रहा है। तो वही आज मैं आप लोग को बता रही हूँ। ठीक है फ्रेंड, तो आधा चम्मच आपको तिल का तेल ले लेना है और आधा चम्मच ही आपको कोकोनट ऑयल ले लेना है। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है, मतलब बराबर मात्रा में ही दोनों आपको लेना है। इस रेमेडी को बनाकर आप एक हफ्ता के लिए फ्रिज में स्टोर कर लीजिए। रोज़ आपको बनाने का झंझट नहीं है। एक बार बना लेंगे तो एक हफ्ता दस दिन आराम से चल जाएगा। उसमें आपको ऐड कर देना है आधा चम्मच एलोवेरा जेल। अगर आपके पास मार्केट वाला एलोवेरा नहीं है तो आप फ्रेश भी ले सकते हैं, मतलब फ्रेश ले रहे हैं तो ये रेमेडी ज़्यादा दिन नहीं चलेगा। आप लोग को पता है कि उसमें कोई भी केमिकल नहीं होता है, तो उसका कोई भी रेमेडी हम बना कर रखते हैं तो ज़्यादा दिन तक नहीं चलता है। तो आपके पास फ्रेश एलोवेरा है तो वो भी ले सकते हैं, मार्केट वाला है तो भी ले सकते हैं, मतलब दोनों में कोई भी ले सकते हैं। एलोवेरा जो होता है वो भी फेस के काले दाग धब्बे को, झाइयाँ को, ब्लैक और ब्राउन स्पॉट को हटाने में मदद करता है। इसमें कुछ और मिलाना बाकी है, लेकिन उससे पहले एक स्टेप और आप लोग को बता देती हूँ। इस रेमेडी को लगाने से पहले आपको कुछ और अपने फेस पे लगाना है, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा गुनगुना पानी ले लेना है, उसमें आपको ऐड कर देना है आधा चम्मच सॉल्ट, नमक, ठीक है, और उसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब उसको फेस पे आपको कैसे लगाना है वो भी बताऊंगी। आज का वीडियो बहुत कमाल का है फ्रेंड। अगर आपके फेस पे बहुत सारा तिल है और बहुत पुराना तिल है, आप परेशान हो गए हैं, बहुत कुछ लगाकर देख चुके हैं, फिर भी उस पर कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा है, तो इस रेमेडी को मेरे कहने पर लगाइए, रिजल्ट आपको अमेजिंग मिलेगा। जैसा भी आपके फेस पे तिल है, रिजल्ट आप लोग को अच्छा मिलेगा। एक बार में तो ख़त्म नहीं होगा, अगर बहुत ज़्यादा ब्लैक हो गया है तो धीरे धीरे ब्राउन होने लगेगा, ठीक है। अब लास्ट में इसमें आपको ऐड कर देना है क्या है, उससे पहले आप लोग से छोटा सा रिक्वेस्ट कर रही हूँ, प्लीज़ फ्रेंड वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, आप लोग लाइक करना भूल जाते हैं। लास्ट में इसमें ऐड कर देना है बिल्कुल चुटकी भर ही लौंग का पाउडर, ठीक है। जो लौंग होता है गरम मसाला में यूज होता है, उसका पाउडर आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता है तो आप लौंग का पाउडर घर पे भी बना सकते हैं, ठीक है। तो उसका पाउडर आपको बिल्कुल थोड़ा सा, मतलब चुटकी भर ही लेना है। लौंग जो होता है उसमें एंटीबैक्टीरियल गुण पाया जाता है, जो कि स्किन प्रॉब्लम को ख़त्म करता है। तो ज़्यादा लौंग का पाउडर आपको नहीं लेना है, बिल्कुल थोड़ा सा, और उसको लेकर के इसमें अच्छे से आपको मिक्स कर देना है। आप लोग देख सकते हैं इसका कलर। अब इसको कब आपको लगाना है और लगाकर कितने मिनट तक रखना है वो भी वीडियो में आगे पता चलेगा, क्योंकि जो भी रेमेडी मैं आप लोग को बताती हूँ पूरा डिटेल में जानकारी देती हूँ, पर आप लोग ही वीडियो को स्किप करके देखते हैं। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसे लगाना कैसे है, तो सबसे पहले स्टेप में आपको अपने फेस को क्लीन करना है, ठीक है। तो फेस को अच्छे से क्लीन कर लीजिए फेस वॉश से। उसके बाद से दूसरे स्टेप में जो गुनगुना पानी था उससे आपको पूरे फेस को अच्छे से साफ करना है, मतलब पानी गुनगुना होना चाहिए और उसमें आपको आधा चम्मच सॉल्ट ऐड कर देना है, क्योंकि जो नमक का पानी होता है वो भी काले दाग धब्बे को हटाता है। साथ में जब वो पानी गुनगुना रहेगा तो पोर्स को ओपन करेगा। तो जो भी रेमेडी आप अपने फेस पे लगा रहे हैं तिल को हटाने के लिए स्किन के अंदर जाएगा, क्योंकि जो हमारे फेस पे दाग धब्बा होता है, तिल होता है या तो ब्लैक और ब्राउन स्पॉट होता है, वो स्किन के अंदर ही सतह पर भी होता है, तो उसको भी ट्रीटमेंट करना ज़रूरी है। अगर हम कोई भी रेमेडी सिर्फ ऊपर से लगाते हैं तो उतना अच्छा काम नहीं करेगा, तो उससे हमें अंदर भी ले जाना है, ठीक है। तो अंदर ले जाने के लिए फेस को आपको स्टीम लेना ज़रूरी है नमक के पानी से, ठीक है। I hope आप लोग को जानकारी मिल गया होगा। तो स्टीम लेने के बाद इस तरीके से थोड़ा सा इस क्रीम को लीजिए, मतलब जो रेमेडी आप बनाए हैं थोड़ा सा अपने हाथों पर लेकर के अच्छे से पूरे फेस पे लगाकर एक मिनट के लिए मसाज करिए। मसाज करेंगे तो स्किन के अंदर समा जाएगा और पूरी रात आपको इसे अपने फेस पे छोड़ देना है, ठीक है फ्रेंड। पूरी रात छोड़ेंगे तो ये अपना काम करेगा और आपको कुछ भी नहीं करना है। इसे लगाने के बाद आपके स्किन के अंदर समा जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा और आपका स्किन चिपचिपा भी नहीं होगा, क्योंकि इस टाइम स्किन ड्राई हो जाता है, तो इसलिए मैं कोकोनट ऑयल यूज की हूँ। और जो तिल का तेल होता है वो भी स्किन के ड्राइनेस को कम करता है, तो आपको ऊपर से कोई भी क्रीम मॉइस्चराइजर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप लोग देख भी सकते हैं, इसे लगाने के बाद बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा है, स्किन के अंदर समा जा रहा है। तो ओवरनाइट के लिए इसे आपको छोड़ना है और लगाने से पहले आपको स्टीम लेना ज़रूरी है, ठीक है फ्रेंड, वो भी नमक के पानी से। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए। चैनल पर न्यू है और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। आगे आप लोग को किस टॉपिक पे वीडियो देखना है वो भी ज़रूर बताइएगा। तो मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।